ऑलराइट मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, मैं हूँ हारिस सुल्तान, एक club cricketer, India, Pakistan, Bangladesh, Afghanistan और श्रीलंका बेचारे उनको हमारी बोली नहीं आती तो चलो उनको भी मेरी तरफ से क्रिकेट को सलाम। टेस्ट मैच हो रहा है Bangladesh और India का दूसरा टेस्ट मैच। पहला टेस्ट मैच काफ़ी वन साइडेड था और चूँकि मुझे इसमें इस सीरीज़ में कोई इतना इंटरेस्ट नज़र नहीं आ रहा था क्योंकि काफ़ी वन साइडेड लग रहा था कि टेस्ट के मैदान में Bangladesh को शायद India को हराना मुश्किल होगा, काफ़ी वन साइडेड अफेयर होगा। लेकिन हैविंग सेड दैट ये मैच थोड़ा क्लोज लग रहा है। अ, अभी भी मेरे ख्याल से India ही जीतेगा। अभी अभी मैंने स्कोर चेक किया है रिकॉर्डिंग करते हुए, अभी India की चार विकेटें गिर चुकी हैं, साठ रन पीछे हैं। बड़ी चीज़ तेज़ी से तब चीज़ें बदल सकती हैं, लेकिन अभी भी थोड़ा सा India आगे है। मुझे लगता है कि India might be able to give 50 to 100 run lead और फिर उसके बाद जिस तरह की पिच है उसमें अगर Bangladesh India को सिर्फ सौ सवा सौ का रन ही टोटल टोटल देता है और अगर इससे ज़्यादा देना है तो उनको they have to score more than 200 run. तो in that case Bangladesh will have to play out of the skin on this crumbling pitch. Pitch की बात कर लें, पिच का मुझे इतना पता नहीं, मैं देख ही रहा था वैसे, अब इतना मेरा एक्सपीरियंस नहीं है, मैंने Bangladesh के मैचेस ज़्यादा फॉलो नहीं किए, लेकिन जो टिपिकल सेंस आती है सब कॉन्टिनेंट की पिचेस से वो यही कि डस्ट बॉल्स होते हैं, क्रम्बलिंग बड़ी जल्दी होती है। पहले दिन देख रहे थे बड़ी जल्दी क्रम्बलिंग, आपको फुट मार्क्स नजर आ रहे हैं। अगर आपको कंपैरिजन करना है तो देखें कि जो पिंडी की जो पाकिस्तान ने टेस्ट पिच बनाई थी उसमें वो वाले फुट मार्क्स आपको पांचवें दिन में भी नज़र नहीं आ रहे थे जो यहाँ पे पहले दिन में नजर आ रहे हैं। उसकी वजह होती है इसीलिए यहाँ पे स्लो टर्निंग पिचेज इनको कहा जाता है, स्पिनर्स को ज़्यादा खिलाया जाता है बिकॉज रफ में बॉल पड़ती है, स्पिन ज़्यादा होती है, जितनी रेवोल्यूशन होंगी उतनी बॉल स्पिन होगी। और, और दूसरा जो अनइवन एक स्ट्रेंज चीज़ मेरे लिए थी कि इसमें कुछ जगहों पे कुछ पैचेस ऐसे हैं जहाँ पे बाउंस ज़्यादा भी है, जिसने बैटिंग को थोड़ा मुश्किल बनाया। Bangladesh काफ़ी अच्छा खेल रहा था, 223 बनाया उन्होंने, 27 बनाया, जो कि बिलो, वैसे तो India को देख के लग रहा है कि India might be able to get 300 runs, लेकिन ये 300 अबव पार स्कोर है, ये 350 से ज़्यादा की पिच नहीं है। लेकिन लग रहा था कि Bangladesh might been able to do more. I think उन्होंने आखिरी पांच विकटें कोई तेरह चौदह रन पे लूज़ की और आखिरी तीन विकटें चार रनों पे लूज़ की, वो भी चौका लग गया तो उसकी वजह से वो बॉल बाहर निकल गई एज होके, तो चौका बन गया। लेकिन Bangladesh का जैसा स्टार्ट था, जैसा उनकी मिडल में परफॉर्मेंस थी, they should have gone up to at least 300 to give themselves a bit of a chance. लेकिन एक एलबीडब्ल्यू की बात कर लें, वो शिंटो लेफ्ट हैंडर जो थे, उनका जो वैसे आप लोगों को पता ही होगा, लेकिन हम जस्ट थॉट कि मैं आपके साथ शेयर कर लूँ, वरना वीडियो भी तो पूरी सात मिनट की बनानी है ना। <laughs> तो, तो वैसे हमारे खैर India पाकिस्तान के लोगों को क्रिकेट के हर रूल का पता होता है, लेकिन अगर जिनको नहीं पता कि ऐसा क्यों होता है, जब बॉल उन्होंने जब आप शॉट को छोड़ देते हैं, इम्पैक्ट कहाँ पे हुआ है वो मैटर नहीं करता, लेकिन अगर आप शॉट को प्ले कर रहे हैं, अगर आपने पीछे बल्ला उसने रखा भी होता प्रिटेंड करने के लिए भी कि मैंने बल्ला नीचे रखा, ऐसे ना किया होता, तो फिर चाहे बॉल बाहर लगे तो इंस्टेंटली उसको कंसिडर नहीं किया जाता, even though the ball might be hitting the stumps. लेकिन आपने देखा होगा बहुत इस तरह के एक शेन वॉर्न का मशहूर क्लिप पड़ा हुआ है जिसमें प्लेयर ने बॉल छोड़ दी थी लेफ्ट हैंड ने, और वो टांग उसकी तो आपको तीनों स्टंप्स नज़र आ रहे हैं, लेकिन उसको उसने आउट दे दिया because उसने इमेजिन किया कि अगर स्पिन होके बॉल स्टंप्स को लगेगी लगेगी, it doesn't matter कि बॉल पे इम्पैक्ट कहाँ पे हुआ, इम्पैक्ट अगर बाहर भी हुआ तो it's okay. और कुछ बातें, टेक्निकल बातें, जैसा आपको बताया, ये पिच थोड़ा बाउंस इसका थोड़ा अनइवन है, even though on the first pitch, first day pitch. कुछ सॉफ्ट डिसमिसल हुए, जैसे शाकिब अल हसन का। शाकिब अल हसन, एक थोड़ी सी टेक्निकल बात आपको बता दूं कि जो सब कॉन्टिनेंट के प्लेयर हैं उनको ज़्यादा टॉप हैंड का प्लेयर होना पड़ता है, बॉटम हैंड का नहीं होना पड़ता। उसकी टेक्निकल वजह है क्योंकि जब आपने ड्राइव करनी होती है तो आपको टॉप हैंड को ज़्यादा लाना पड़ता है through the flow of the line of the ball. उससे होता यह है कि अगर आपका टॉप हैंड होता है तो बॉल पहले बाउंस करती है पिच पे आपके सामने। अगर आप बॉटम हैंड के प्लेयर हैं जो कि मोस्टली मिडल ऑर्डर या जो हिटिंग स्ट्राइकर जो होते हैं वो थोड़े बॉटम हैंड के प्लेयर ज़्यादा होते हैं, बॉलर्स और ऑलराउंडर जो ज़्यादा टुले शुले मारते हैं, क्योंकि यही वजह होती है कि जब बॉटम हैंड होता है तो आपकी शॉट ऊपर की तरफ जाती है। जब आप ड्राइव की जगह लिए जाते हैं तो आप स्कूप करते हैं, आपकी बॉल ऊपर निकल जाती है। तो ये क्लासिक एग्जांपल है शाकिब अल हसन की, क्योंकि वो बॉल हाफ वॉली नहीं थी, वो ड्राइवेबल नहीं थी, थोड़ी उसके में बाउंस थोड़ा ज़्यादा था। अगर वो टॉप हैंड के प्लेयर होते तो वो इस तरह शवल ना होती शॉट, वो इस तरह ऊपर की तरफ ना जाती हो जो कि सॉफ्ट कैच बन गया। इसीलिए जो ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका के जो बाहर के जो प्लेयर्स हैं, ये बॉटम हैंड के प्लेयर्स ज़्यादा होते हैं, क्योंकि यहाँ पे पिच पे बाउंस ज़्यादा होता है तो वो सीधा मारते हैं और लेग साइड पे ज़्यादा मारते हैं और स्क्वायर कट भी बड़ा अच्छा मारते हैं। जो कवर ड्राइव्स, इसलिए आपको सचिन तेंदुलकर की कवर ड्राइव नज़र आएगी, आपको बाबर आजम की या विराट कोहली की कवर ड्राइव आएगी। तो ऑब्वियसली रिकी पॉन्टिंग वगैरह इन सबको कवर ड्राइव्स आती हैं, आती सबको हैं, लेकिन सब कॉन्टिनेंट के प्लेयर्स की कवर ड्राइव्स हमेशा सबसे अच्छी मानी जाती हैं, क्योंकि जब वो ला, उस लाइन में आके जब टॉप हैंड के साथ खेलते हैं तो बॉल नीचे रहती है।
ऊपर की तरफ नहीं जाती और आपके कैच होने का चांस कम होता है। वो बिल्कुल सेफ शॉट होती है। और बॉलर्स आपको जान के इंटाइज करते हैं कि ये वाली शॉट आप कवर ड्राइव खेलें। वो कवर में फील्डर उन्होंने नहीं रखा होता, वो क्योंकि उन्हें पता होता है कि इस लेवल का प्लेयर जो है वो, अगर उन्हें ये पता हो कि ये बॉटम हैंड का प्लेयर है तो वो दो कवर के फील्डर रख दें और आपकी सारी स्कोरिंग अपॉर्चुनिटीज़ ख़त्म हो जाए। लेकिन वो खुला रखते हैं क्योंकि उन्हें पता होता है कि उसके पास बॉल ज़्यादा से ज़्यादा चौका होगा और टेस्ट मैच में चौका ठीक है, विकेट ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, तो उसको वो इंटाइज करते हैं तो ज़्यादा चांस है कि आउटसाइड एज हो जाएगा बजाय इसके कि स्कूप हो जाएगा। और वो इसलिए क्योंकि वो प्लेयर जो होता है वो बॉटम हैंड का प्लेयर नहीं होता। तो एनीवे ये थोड़ी सी टिप दे दी मैंने आपको। I hope ये आप मैच ज़रूर देखेंगे क्योंकि ये आज का दिन और कल का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है, बड़ा मज़ा आएगा। Uh, अभी साठ रन पड़े हुए I hope के थोड़ा ज़्यादा India लीड ज़्यादा ना दे, अगर देनी भी है तो तीस चालीस की दे, दे ताकि मैच मज़े का हो। लेकिन अगर पचास से ज़्यादा की लीड दे दी तो I think it will be very difficult for Bangladesh to come back, even though India will be playing you know on the fourth day और फिफ्थ डे पे। फिफ्थ डे तक वैसे मैच नहीं जाएगा। तो एनीवे अब तक के लिए इतना ही, अगली वीडियो तक क्रिकेट हाफिज़।